क्रिकेटर मुहम्मद कैफ को सलाह दी गई है कि उन्हें अपने नाम के आगे से मुहम्मद हटा लेना चाहिए कौन है वो जिसने कैफ को ये सलाह दी है आखिर क्यों कैफ को ये सलाह दी गई है और कैफ ने इस सलाह के जवाब में क्या कहा है इस रिपोर्ट में देखते हैं तो वहीं पाकिस्तानियों के लिए बेचेन करने वाली कुलभुशन पर आए आईसीजी के फैसले से सभी खुश है। क्रिपया अपने नाम से मुहम्मद हटा लीजिये। कैफ ने नाम से मुहम्मद हटाने के जवाब में कहा। वह अगर मैं भारत की जीत को सपोर्ट करता हूँ तो मुझे अपने नाम से मुहम्मद हटा लेना चाहिए। मुझे अपने नाम पर गर्व है। आमिर का मतलब है जि इसके बाद पाकिस्तानी यूजर ने फिर भारत्य मुसल्मानों की आजादी पर सवाल उठाते हुए कहा आप तो बीफ बर्गर भी नहीं खा सकते तब एक और भारत्य मुसल्मान ने पाकिस्तानी यूजर को करारा जवाब देते हुए कहा तुम्हारे पाकिस्तान से तो का कॉपिराइट नहीं है भारत सबसे जादा मिल जूल कर रहने वाला और सहिशनु देश है एक भारतिया मुसल्मान ने ट्वीट किया हिंदुस्तानी के नाम में मुहमत भी रहेगा और दिल में कुल भुशन जादो भी रहेगा और सिर्फ हिंदुस्तानी मुसल्मान ही नहीं ऐसे सिर्फिरे पाकिस्तानियों को पाकिस्तान के मुस्लिम ने भी करारा जवाब दिया शेहरियार खान नाम के एक पाकिस्तानी ने कैफ को रिपलाई करते हुए लिखा मिश्टर कैफ ऐसे बेवकूफों के मुहमत लगो यहां पाकिस्तान में मान सकता है कि अगर कोई मुसलिम इंडिया को सपोर्ट करता है तो वो हिंदू है भारतिय मुसल्मानों को भारतिय हिंदों ने भी पूरा सपोर्ट किया मनोज नाम के एक यूजर ने लिखा अच्छा लगा ये देख कर कि बहुत सारे मुसलिम भाई कैफ का सपोर्ट कर रही है ये दोनों समुदायों में विश्वास पैदा करता है आपको बता दें कि कुलभुशन मामले में सिर्फ कैफी नहीं बलकि विरेंदर सहवाग ने भी पाकिस्तान को करारा जवाब दिया है